इन दौर शहर से करिब 30 किलमीटर दूर साविर गाउं में हनुमान जी का अद्बुत मंदिर है जहां हनुमान जी जिर के बल उल्टे खड़े हैं इस प्राचीन मंदिर में स्थापित हनुमान जी के उल्टी प्रतिमा विश्व की एक लोती प्रतिमा है जो लोगों की आस्ता का प्रमुक केंद्र है लोग हनुमान जी की अद्बित प्रतिमा के दर्शन करने देजवर से आते हैं मंदर में हनुमान जी के साथ भगवान शुरी राम, माता सीता, लच्मन और शिफपार्वती की में मूर्दिया स्थापित है कवंदितियों के अनुसार मंदर में यदि कोई व्यक्ती, तीन या पास सु मंगलवार तक बजरंग बलीजी के दर्शन के लगाता राता है तो उनके सबी कश्ट दूर हो जाते हैं साथ ही उनकी सबी मनो कामना भी पूर्ण हो जाती है यहां मंगलवार को हनुमान जी को चोला चड़ाने की भी मानिता है मंदिर में स्थेत हनुमान जी की प्रतिमा अत्यन्त चमतकारी है दोस्तों पुराणिक कथा के अनुसार रामायन काल में भगवाई श्री राम वर रावन का यूद्ध हो रहा था तब अही रावन ने एक चाल चली और खुद अपना रूप बदलकर अपने को श्री राम की सेना में शामिल कर लिया इसके बाद रात के समय जब सब सो रहे थे तब अही रावन ने अपनी शक्ति से शे राम पर लच्मन को मुर्चित कर अफरन कर पाताल लोग में ले गया जब वानर सेना को ये बात पता चली तो सारो तरफ हडगंप मज गया हनमान जी, भगवण राम वर लच्मन की खोच करने लगे वो खोच करते करते पाताल लोग में जा पहुचे वहाँ पर अही रावन का वद उन्होंने भगवण राम और लच्मन को वापस ले आए माना जाता है कि सावेर ही वो जगे है जहां से हनमान जी पाताल की और गह थे उस समय हनमान जी के पाव आकाश की और तथा सरधर्दि की और था जिस कारण उनके उल्टे रूप की पुजा प्रतिमा आज भी यहांस दित है और यहा जग जागरत है दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलेगा और इसे और मैं और अधूत मंदिख देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद